तो आज हम 2009 में आई साइकोलॉजिकल थ्रिलर फ़िल्म Exam को एक्सप्लेन करने वाले हैं। मूवी में आठ कैंडिडेट्स होते हैं जो कि एक कॉर्पोरेट जॉब के लिए कमरे में Exam देते हैं। गूगल में इतना ही लिखा है। मूवी की शुरुआत में हम कुछ लोगों को देखते हैं जो कि एक बड़ी कंपनी में इंटरव्यू के लिए तैयार हो रहे होते हैं। वहाँ पहुँचने पर इन्हें एक हॉल में ले जाया जाता है, जहाँ पर आठ डेस्क रखे होते हैं और हर एक डेस्क के ऊपर एक पेपर है और पेंसिल रखा हुआ होता है। पेपर में इनका कैंडिडेट नंबर लिखा होता है, जिसके हिसाब से सब बैठ जाते हैं। जिसके बाद हॉल के किनारे आकर एक गार्ड खड़ा हो जाता है, जिसके पास एक गन भी होती है। जिसके बाद वहाँ एक आदमी आता है जो उन सबको बताता है कि वो आज का तुम्हारा इन्विजिलेटर है। वो सबको बताता है कि इस जॉब के लिए बहुत से लोगों ने ट्राई किया, पर उनमें से सिर्फ़ तुम आठ आगे आ पाए हो। वो बोलता है कि टेस्ट सिंपल सा है, तुम्हारे लिए सिर्फ़ एक क्वेश्चन है जिसका तुम्हें एक आंसर देना है, जिसके लिए तुम्हें अस्सी मिनट मिलेंगे। जिसके बाद वो बोलता है कि अगर इस बीच तुमने मुझे या फिर गार्ड से बात की तो तुम्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और अगर तुमने अपने पेपर्स को इंटेंशनली या फिर गलती से ख़राब किया तो तुम्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और अगर तुमने रूम के बाहर कदम रखा तो तुम्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। जिसके बाद वो सबसे एनी क्वेश्चन पूछता है, पर कोई जवाब नहीं देता। जिसके बाद टेस्ट शुरू हो जाता है और वो सारे लोग पेपर चेक करते हैं, पर पेपर ब्लैंक होता है, जिससे सब कंफ्यूजन में होते हैं। I think I deserve this job लिख देती है, जिसके बाद गार्ड उसे रूम से बाहर निकाल देता है, क्योंकि उसने अपना पेपर खराब कर लिया होता है, जबकि इन्विजिलेटर ने पेपर खराब करने को मना किया था। जिसके बाद एक आदमी बात करता है और गार्ड उसे नहीं निकालता। वो सबको बताता है कि इन्विजिलेटर ने बात करने को मना नहीं किया था। वो बोलता है कि हम सबको क्वेश्चन ढूँढने में एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। जिसके बाद वो अपने बगल वाले आदमी से क्वेश्चन के बारे में पूछता है तो वो दूसरे आदमी उसे बोलता है कि ये कॉम्पिटिशन है, मैं भला इसमें किसी की मदद क्यों करूँ। जिसके बाद सब अपना अपना अंदाज़ा लगाने लगते हैं कि क्वेश्चन क्या हो सकता है। एक आदमी बोलता है कि हो सकता है कि वो हमारा टीम वर्क देखना चाहते हो। एक लड़की बोलती है कि हो सकता है कि हम सबके पेपर में अलग अलग क्वेश्चन लिखे हों, जिसके अलग अलग आंसर हों। जिस पर दूसरा आदमी बोलता है कि तब तो टीम वर्क का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। एक आदमी अपना नाम बताने वाला होता है, पर ये आदमी उसे रोकता है और उससे बोलता है कि हमारे पेपर में ही हमारा नाम नहीं लिखा है, इसका कुछ मतलब होगा। इसके बाद दूसरा आदमी उसे कैंडिडेट नंबर के हिसाब से नाम लेने को बोलता है, पर वो व्हाइट आदमी सबके नाम रखने लगता है। वो सबके नाम उनके लुक्स के हिसाब से रखने लगता है। वो एक आदमी का नाम ब्लैक रखता है, अपना नाम व्हाइट रखता है, एक इंडियन का नाम ब्राउन रखता है, एक लड़की का नाम ब्लॉन्ड रखता है, क्योंकि उसके बाल ब्लॉन्ड होते हैं। और इसी तरह वो एक का नाम डार्क, एक का नाम ब्रूटेन और एक आदमी जो बिल्कुल शांत होता है उसका नाम डेफ रखता है। उसने जिस लड़की का नाम डार्क रखा होता है वो व्हाइट को सेक्सिस्ट और रेसिस्ट बोलती है, पर बाकी लोग इस पर कुछ नहीं बोलते। जिसके बाद व्हाइट बोलता है कि और क्या क्या चीजें इन्विजिलेटर ने मना नहीं की थी। जिसके बाद वो अपनी जगह से उठ जाता है और गार्ड उसको कुछ नहीं करता। जिसके बाद ब्रूटन बोलती है कि हो सकता है कि क्वेश्चन पेपर में ही लिखा हो, बस हमें दिख नहीं रहा हो। ब्लैक बोलता है कि जैसे इनविजिबल इंक या फिर कोई वाटरमार्क। जिसके बाद सब अपना अपना पेपर लाइट में चेक करते हैं, पर उसमें कुछ नहीं लिखा होता। डेफ बैठा रहता है और वो कुछ नहीं करता। जिसके बाद व्हाइट जाता है और उसके पेपर को भी चेक करता है, उसमें भी कुछ नहीं लिखा होता। जिसके बाद ब्लॉन्ड को दीवार पर कुछ दिखता है, ब्लैक उसे चेक करता है तो उसे पता चलता है कि ये इमरजेंसी लाइट है। जिसके बाद व्हाइट सारी लाइट्स को फोड़ने को बोलता है, जिससे इमरजेंसी लाइट ऑन हो जाए। ब्राउन उसके हक में नहीं होता और बोलता है कि अगर लाइट बंद हो गई और इमरजेंसी लाइट ऑन नहीं हुई तो हमें अंधेरे में रहना होगा और फिर हम कोई क्वेश्चन नहीं ढूंढ पाएंगे।
जिसके बाद व्हाइट वोट कर लेता है और चार वोट तोड़ने के लिए आते हैं, जिसके बाद वो सारी लाइट्स को तोड़ देते हैं, जिससे इमरजेंसी लाइट ऑन हो जाती है। जिसके बाद वो फिर से जाकर पेपर्स को चेक करते हैं, पर फिर भी उन्हें उसमें कुछ नहीं मिलता। जिसके बाद डार्क बोलती है कि हो सकता है हमें इन लाइट्स को भी तोड़ना होगा, इसमें एक और लाइट लगी हुई है। जिसके बाद वो लोग इमरजेंसी लाइट को भी तोड़ देते हैं और दूसरी लाइट ऑन हो जाती है, पर उसमें भी पेपर देखने पर कुछ नहीं मिलता। जिसके बाद व्हाइट चाइनीज लड़की का पेपर लेता है, वो बोलता है कि इन्विजिलेटर ने हमें अपने पेपर्स खराब करने को मना किया है, ना कि दूसरे के। व्हाइट बोलता है कि हो सकता है क्वेश्चन इसमें ही लिखा हो। व्हाइट पेपर पर पेंसिल चलाता है पर उससे कुछ नहीं मिलता। जिसके बाद वो पेपर को तीन हिस्से में फाड़ लेता है और बोलता है कि हो सकता है कि पेपर का क्वेश्चन किसी लिक्विड के कांटेक्ट में आने पर दिखे। जिसके बाद वो पेपर के एक हिस्से को ब्लैक को देकर उसे चाट के गीला करने को बोलता है और दूसरे हिस्से को ले जाकर उस पर टॉयलेट कर देता है और उसे सूखने के लिए छोड़ देता है, पर उसमें भी कुछ नहीं होता। जिसके बाद डेफ फ्रेंच में बोलने लगता है, जिसे डार्क उसे ट्रांसलेट करती है। वो बोलता है कि ये पेपर तुम्हें खुद को दिखाता है। जिसके बाद वो बोलता है कि मैं सब कुछ साफ साफ देख सकता हूँ। जिसके बाद ब्राउन बोलता है कि मुझे तो ये Exam नहीं लग रहा। वो बोलता है कि यहाँ पर आठ लोग आए हैं, चार लड़के और चार लड़कियाँ, और सब अलग अलग कल्चर और बैकग्राउंड से हैं, सबके पास अपनी अपनी कोई खास स्किल है। वो बोलता है कि ये कोई एक्सपेरिमेंट है और वो लोग हमें मजे से देख रहे हैं। ब्लैक बोलता है कि कोई ग्रुप डायनेमिक्स का एक्सपेरिमेंट हो सकता है। ब्राउन बोलता है कि मुझे ये गेम लग रहा है। ये सुनने के बाद डार्क उसे गैम्बलर बोलती है और वो बोलती है कि इस कंपनी का सीईओ हर चीज पर नजर रखता है, वो ऐसा कुछ नहीं करेगा और अगर हमें कोई देख रहा होगा तो वो सीईओ ही होगा। डार्क को कंपनी के बारे में बहुत ज्यादा ही पता होता है, जबकि बाकी लोगों को इतना नहीं पता होता। और यहाँ हमें पता चलता है कि सबने जॉब के लिए अप्लाई किया होता है, पर व्हाइट को जॉब के लिए इन्वाइट किया गया होता है, इसलिए व्हाइट को कंपनी के बारे में बहुत ज्यादा नहीं पता होता। जिसके बाद डार्क बताती है कि दस साल पहले एक वायरस से बहुत सारे लोग मरने लगे थे, जिसके बाद एक कंपनी ने एक दवाई बनाई जिसे छह महीने लगातार लेते रहने से उस बीमारी की स्पीड कम हो जाती है और उस कंपनी का टर्नओवर बीस बिलियन डॉलर है। वो company antisense drug, gene therapy, micro surgical application पे काम कर रही है। ब्राउन बोलता है कि बायोरेज वो कंपनी तो हाई फ्रीज डिक्लेयर कर चुकी है पिछले साल। जिसके बाद ब्लैक बोलता है कि शायद उन्होंने कुछ बना लिया है जिसके लिए अब लोगों को हायर कर रहे हैं। जिसके बाद ब्रूटन कैमरे के सामने जाकर कंपनी को अपने बारे में बताने लगती है। फिर वो गार्ड के पास जाकर चेक करती है तो उससे उसे लाइटर मिलता है। ब्लैक बोलता है कि हो सकता है पेपर पर कोई लिक्विड हो जो कि जलने से विजिबल हो जाता है। तब ब्रूटन उसे ऊपर लगा हुआ फायर इमरजेंसी पाइपलाइन दिखाती है और बोलती है कि अगर इसमें से कोई लिक्विड निकले। तब ब्लैक बोलता है कि हो सकता है ये कमरा कोई डार्क रूम हो और ये पेपर फोटोग्राफिक पेपर हो जिस पर लिक्विड गिरे और उसे हम जब लाइट पर ले जाएं तब वो क्वेश्चन विजिबल हो जाए। जिसके बाद ब्रूटन लाइटर को इमरजेंसी पाइपलाइन तक ले जाने की कोशिश करती है। ब्राउन और ब्लॉन्ड अपने पेपर को सेफ जगह रख देते हैं ताकि उस पर पानी न गिरे। इसी बीच डेफ टाइमर के पास जा रहा होता है जिसमें चालीस मिनट बचे होते हैं। ब्रूनेट का हाथ पाइपलाइन तक नहीं पहुंचता, जिसके बाद व्हाइट उसी का पेपर फोल्ड करके उसी को दे देता है। उसे लगता है कि ये चाइनीज लड़की का पेपर है और वो उसे जलाकर पाइपलाइन तक पहुंचा देती है। वो उसका पानी पेपर में डालकर देखती है पर पेपर में कुछ नहीं दिखता, पाइपलाइन से सिर्फ पानी आ रहा होता है। गार्ड ब्रूनेट की तरफ बढ़ने लगता है और ब्रूनेट देखती है कि उसने अपना ही पेपर जला दिया है। गार्ड उसे पकड़ कर बाहर कर देता है। अब पैंतीस मिनट बचे होते हैं। ये सब देखकर ब्लैक को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो व्हाइट की तरफ बढ़ते हुए बोलता है I should punch your lights out, यानी कि मैं तुम्हारी बत्ती बुझा दूंगा, और कमरे की लाइट ऑफ़ हो जाती हैं। जब ब्राउन बोलता है लाइट्स अप, तब लाइट चालू हो जाती हैं। उन्हें पता चलता है कि कमरे की लाइट वॉइस एक्टिवेटेड है, जिसके थोड़ी देर बाद डेफ रोने लगता है। व्हाइट उसके पास जाता है और उसे बोलता है कि तुम किसी काम के नहीं हो, और वो उसको उसका पेपर फाड़ कर खाने के लिए बोलता है, जिसकी बात मानकर डेफ अपना पेपर फाड़ देता है और गार्ड उसे भी बाहर कर देता है। पर इस बीच उसका चश्मा गिर जाता है, जिसके बाद उसकी डार्क से बहस होने लगती है। डार्क उसे नार्सिस्ट बोलती है। व्हाइट क्लेम करता है कि उसे आंसर पता है, पर वो किसी को बताना नहीं चाहता, और इसी बीच गुस्से में ब्लैक व्हाइट को मुक्का मार देता है, जिससे वो बेहोश हो जाता है। ब्लैक उसे चेयर पर बैठाकर टाई से बाँध देता है। ब्लैक फैसला करता है कि, कि इसे इसी तरह रूम से बाहर निकाल दिया जाए। वो लोग वोट करते हैं। ब्लैक और डार्क इसके फेवर में होते हैं, पर ब्राउन और ब्लॉन्ड इसके फेवर में नहीं होते, जिसके बाद ब्लैक व्हाइट को लेकर जाने लगता है, पर ब्लॉन्ड उसे रोकती है। ब्लॉन्ड बोलती है कि ये उसका फैसला नहीं है, ये तुम चूज़ कर रहे हो, इसलिए इसमें रिस्क हो सकता है। ब्लैक रुक जाता है, जिसके बाद ब्लैक उसे एक पेंसिल और उसका पेपर देकर उसे खराब करने को बोलता है, पर व्हाइट पेंसिल गिरा देता है, जिसके थोड़ी देर बाद व्हाइट को होश आता है। उसके मुँह खोलने पर वो अपनी दवाई के बारे में बताता है। वो बताता है कि मैं उसको हर घंटे लेता हूँ। यहाँ सबको पता चलता है कि व्हाइट को ये वही बीमारी है जिसकी दवाई इस कंपनी ने बनाई थी। वो उसके जेब में दवाई को चेक करता है, पर कोई दवाई नहीं होती। वो बेहोश हो जाता है, पर सबको लगता है कि ये नाटक कर रहा है। जिसके बाद डार्क से बात करते हुए ब्राउन को वो सस्पिशियस लगता है और वो उसके हाथ बेल्ट से बाँध देता है और उससे सवाल करने लगता है। वो डार्क को पेपर कट लगाने की धमकी देता है, जिसके बाद डार्क कबूल करती है कि वो इस कंपनी में ही काम करती है, पर वो भी खुद कभी सीईओ से नहीं मिली और उसने इस टेस्ट के बारे में सुना है, इसलिए उसने अप्लाई कर दिया। ब्राउन उसे क्वेश्चन के बारे में पूछता है और उसे आँख पर पेपर कट लगाने को बोलता है, पर वो लास्ट तक नहीं बताती, जिसके बाद वो उसे छोड़ देता है। जिसके बाद सबको व्हाइट में उस बीमारी के सिम्टम्स दिखने लगता है। ब्लैक ये देखकर बोलता है कि ये नाटक नहीं कर रहा है, क्योंकि मेरी वाइफ को भी यही बीमारी थी और उन्हें पता लगता है कि किसी ने इसकी दवाई को छुपाया है, जिसके बाद कोई एक दूसरे पर भरोसा नहीं करता, इसलिए सब एक दूसरे को चेक करते हैं। डार्क को टेबलेट ब्राउन के डेस्क के नीचे मिलती है, जहाँ पर उसने चिंगम के साथ उसे छुपा कर रखा था। डार्क टेबलेट लेती है और व्हाइट को खिलाने जा रही होती है, पर ब्राउन सबको रोकता है। ब्राउन उसे धक्का देता है, जिससे टेबलेट गिर के ड्रेन पाइप में चली जाती है और वहाँ से कोई उसे निकाल नहीं पा रहा होता। डार्क उसे रूम छोड़कर हॉस्पिटल में जाने के लिए बोलती है, पर कोई उसके साथ जाने के लिए तैयार नहीं होता। वो उसे अकेले खींचने लगती है। तभी व्हाइट की नाक से खून निकलने लगता है। डार्क कैमरे में देखते हुए बोलने लगती है कि तुम्हें दिख नहीं रहा, ये मर रहा है, जिससे वो रूल तोड़ देती है और गार्ड उसे भी बाहर कर देता है। थोड़ी देर बाद ब्लॉन्ड अपने हेयर क्लिप की मदद से टेबलेट को निकाल लेती है और उसे व्हाइट को खिला देती है, जिससे वो ठीक हो जाता है और सब उससे क्वेश्चन के लिए पूछते हैं। व्हाइट बताता है कि कोई क्वेश्चन नहीं है, ये टेस्ट ही क्वेश्चन है और हम सब आंसर हैं। इन्विजिलेटर ने कहा था एक ही क्वेश्चन है और एक ही आंसर है, इसका मतलब हम में से ही कोई एक सेलेक्ट किया जाएगा जो कि लास्ट तक टिकेगा। जिसके बाद व्हाइट गार्ड की गन लेने के लिए भागता है। उसके पीछे ब्लैक भी आ जाता है। ब्लैक उसे धक्का देकर पहले ही गन पा लेता है और उसे पीछे रहने के लिए बोलता है। व्हाइट बोलता है मुझे पता है तुम गोली नहीं चलाओगे। व्हाइट धीरे धीरे आगे बढ़ता है। ब्लैक उसके पैर पे गन चलाने की कोशिश करता है पर गोली नहीं चलती। व्हाइट उसे धक्का देता है और उस पर पेंसिल घुसा देता है। ब्राउन भी उसे रोकने की कोशिश करता है पर वो उसे भी रोक देता है और वो देखता है कि गन पर फिंगरप्रिंट आईडी लगी हुई है। व्हाइट गार्ड के हाथ से गन एक्टिवेट कर देता है, जिसके बाद ब्राउन उसे रुकने के लिए बोलता है। व्हाइट सबको रूम से एक एक करके निकलने के लिए बोलता है। पाँच मिनट बचे हुए होते हैं और ब्राउन रूम से निकल जाता है, जिसके बाद वो ब्लैक से निकलने के लिए बोलता है, पर ब्लैक वहाँ से नहीं जाता। ब्लॉन्ड वहाँ से पहले जाने लगती है। ब्लॉन्ड डोर के पास पहुंचकर लाइट्स ऑफ़ बोलती है, जिससे अंधेरा हो जाता है। व्हाइट अंधेरे में अंधाधुंध शूट करने लगता है और लाइट ऑन बोलता है। तब वो देखता है कि ब्लैक को गोली लग गई होती है, जिसके बाद डोर पे उसे ब्लॉन्ड का पैर दिख रहा होता है, यानी कि वो पूरी तरह से बाहर नहीं गई होती। व्हाइट गन को लेकर ब्लॉन्ड की तरफ़ जा ही रहा होता है कि तभी टाइम खत्म हो जाता है। वो गन छोड़कर कैमरे के पास जाता है और बातें करने लगता है। वो बोलता है कि उसने कैसे इस टेस्ट को पास कर लिया है, पर तभी गार्ड उसके पास आता है और उसे घड़ी दिखाता है जिसमें टाइम बचा होता है। दरअसल डेफ ने पहले ही घड़ी का टाइम कम कर दिया होता है, जिसके बाद व्हाइट भी डिस्क्वालीफाई हो जाता है। दरअसल डेफ ने पहले ही घड़ी का टाइम बढ़ा दिया होता है, जिसके बाद व्हाइट भी डिस्क्वालीफाई हो जाता है और फिर ब्लॉन्ड अंदर आ जाती है और उसे डेफ का चश्मा दिखता है और उसे याद आता है कि डेफ बोल रहा था कि उसे सब दिख रहा है। वो उस चश्मे के ज़रिए पेपर पर देखती है तो पेपर पर बहुत ही छोटा छोटा क्वेश्चन वन लिखा होता है और उसे याद आता है कि इन्विजिलेटर ने कहा था कि सिर्फ़ एक ही क्वेश्चन है और एक ही आंसर है, एनी क्वेश्चन। जिसके बाद उस कमरे में इन्विजिलेटर और डेफ आते हैं। डेफ ही कंपनी का सीईओ होता है और वो डेफ के पास जाकर नो बोलती है, जिसके बाद ब्लॉन्ड इन्विजिलेटर से कई सवाल पूछती है। इन्विजिलेटर उसे बताता है कि डेफ सीईओ और साइंटिस्ट है, उसे पब्लिसिटी पसंद नहीं है और वो उसे जॉब के लिए कॉन्ग्रेट करता है, पर ब्लॉन्ड उसे मना कर देती है। वो बोलती है कि जिस कंपनी में इस तरह लोग मरते हैं मैं उस कंपनी में काम नहीं करूँगी। इन्विजिलेटर उसे बताता है कि तुम्हें यह लग रहा है कि वो मर गया है, उस गन में सेल रिपेयरिंग वाली दवाई थी। जिसके थोड़ी देर बाद ब्लैक उठकर खड़ा हो जाता है और ब्लॉन्ड जॉब के लिए मान जाती है, जिसके साथ ये फ़िल्म खत्म होती है। अगर आप मुझसे इस मूवी के बारे में पूछोगे तो मुझे ये मूवी बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। सब एक ऐसी कंपनी में जॉब के लिए गए हैं जिसका उन्हें नाम तक नहीं पता और उसके लिए ये लोग एक दूसरे को मारने तक के लिए तैयार हैं, जबकि ये लोग क्वालिफाइड और स्किल्ड इंडिविजुअल्स थे जो कि बहुत सारे लोगों को पीछे करके यहाँ तक पहुँचे थे। मतलब यहाँ नहीं तो कहीं तो इन्हें जॉब मिल ही जाती। कंपनी का सीईओ पागल है, भले ही इन्होंने सेल रीजनरेशन वाली पिल ही बना ली हो। मूवी के बीच में ब्राउन डार्क की आँख में पेपर कट मारने वाला होता है, जिसके बाद मूवी में व्हाइट ब्लैक को पेंसिल से मारता है। अगर वो पेंसिल उनके कान पर लग जाती तो वो तो मर ही सकता था। क्या यहाँ भी सेल जनरेशन वाली दवाई काम आती? मैं इस मूवी को दूँगा टेन आउट ऑफ़ फोर की रेटिंग। आपको ये मूवी कितने नंबर की लगती है comment करके ज़रूर बताइएगा और इस तरह की फिल्म्स के लिए आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं।